चलिए इस वीडियो में हम देखते हैं कि टेक्स्ट के फ़ॉन्ट का कलर कैसे चेंज किया जाता है। सबसे पहले टेक्स्ट को एंटर करना होगा, जैसे हम एक सिंपल टेक्स्ट लिख देते हैं कंप्यूटर। अब इसका रंग चेंज करने के लिए, कलर चेंज करने के लिए इसे सिलेक्ट करना होगा, जो ड्रैग एंड ड्रॉप कर कर बहुत आसानी से कर सकते हैं या कंट्रोल ए प्रेस कर कर भी किया जा सकता है। उसके बाद जो है फ़ॉन्ट टैब के इस फ़ॉन्ट कलर पर क्लिक करके जो है जिस कलर का फ़ॉन्ट चाहिए उस कलर का हम ले सकते हैं। जैसे हम जो है रेड कलर का ले लेते हैं, रेड कलर पे क्लिक करके इसे ए, प्रेस कर देते हैं बटन, तो इस प्रकार से फ़ॉन्ट का कलर रेड हो चुका है। अब फ़ॉन्ट का कलर तो रेड हो गया है और बहुत ही आसानी से इसका कलर जितनी बार चाहें चेंज कर सकते हैं। इसका कलर जो है ग्रीन करने के लिए ग्रीन कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। बोल्ड करना हो तो बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक और अंडरलाइन जो कि हम पिछली क्लास में देख चुके हैं। ये जो है मुख्य रूप से अब पैराग्राफ टैब की हम बात करें तो पैराग्राफ टैब में जो है ये अलाइंस दिए गए हैं। मुख्य रूप से सेंटर में यदि हमको टेक्स्ट चाहिए तो सेंटर के लिए यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यदि टेक्स्ट जो है लेफ्ट पर चाहिए तो लेफ्ट पर क्लिक करें तो टेक्स्ट किस प्रकार से लेफ्ट में आ गया है आप देख सकते हो। और यदि टेक्स्ट राइट पर चाहिए तो राइट पर आ गया। यदि टेक्स्ट जो है जस्टिफाइड चाहिए तो जस्टिफाइड हो गया है। तो इस प्रकार से जो है इसे सेंटर में रखना उचित रहेगा, तो हम इसे सेंटर में रख लेते हैं और बोल्ड को हटा देते हैं, इटैलिक को हटा लेते हैं, अंडरलाइन अच्छा लग रहा है इसे रहने देते हैं। अब इसके बाद इसे बोल्ड कर देते हैं, बोल्ड अच्छा लगता है। अब जो है फ़ॉन्ट का एक ऑप्शन है जिसे कहते हैं जो है, यदि ये पूरे स्मॉल लेटर में लिखा है कंप्यूटर, इसे कैपिटल लेटर पर करना हो तो सिंपल जो है यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है, इस ऑप्शन की सहायता से जो है अपर केस कर सकते हैं और अपर केस करने से जो है ये लेटर अपर हो जाएंगे। यदि फिर से इसे जो है लोअर केस करना है तो लोअर केस कर देंगे, स्मॉल लेटर आ जाएंगे, अपर केस करेंगे तो कैपिटल लेटर आ जाएंगे और इस प्रकार करेंगे तो इस प्रकार से देख सकते हैं। तो अपर केस करके यहाँ अपर कर सकते हैं, रंग चेंज कर सकते हैं। कलर चेंज करने के बाद जो है साइज को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं और साइज को यहाँ से भी ज़्यादा या कम कर सकते हैं बहुत आसानी से। यदि बड़ा वाला ए को क्लिक करोगे तो साइज बड़ी होगी, यदि छोटे वाले ए को क्लिक करोगे तो साइज कम होगी। इस प्रकार से इतनी साइज अच्छी है, इसे रख लेते हैं। तो इस प्रकार से फॉन्ट ऑप्शन जो है पूरा कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद पैराग्राफ ऑप्शन में भी जो है centre, left, right and justified हो चुका है। तो उसके बाद जो है मुख्य रूप से ये उतने काम की चीज़ें नहीं हैं, इसको हम बाद में देखेंगे। अब नेक्स्ट वीडियो के में आगे की चीज़ आएगी।